नमस्कार दोस्तों, sp study point के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सेमेस्टर परीक्षाओं पर लेकर के इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, एक विश्वविद्यालय ने अपने परीक्षा पैटर्न को जारी किया है एक नोटिस के माध्यम से। तो दोस्तों, इस नोटिस में यह बताया गया है कि जो आपके विषम सेमेस्टर की परीक्षा है वो किस मोड में कराई जाएगी, उसका पैटर्न क्या रहेगा, को करिकुलर कोर्स का जो पेपर होगा वो किस मोड में कराया जाएगा, और जो आपका मेजर और माइनर सब्जेक्ट है उनके पेपर के जो पैटर्न होंगे वो किस पैटर्न पर कराए जाएंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये नोटिस जो आई है वो किस विश्वविद्यालय की है। तो दोस्तों, ये नोटिस है राजा महेंद्र प्रताप सिंह राज्य विश्वविद्यालय अलीगढ़ की। इसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि राजा महेंद्र प्रताप अलीगढ़ विश्वविद्यालय जो है उसकी जो परीक्षा अभी तक हो रही थी वो ओ एम आर सीट पर हो रही थी, यानी लिखित पैटर्न के आधार पर कराई जा रही थी। ये 2020 से लेकर के 2024 तक। अब जो विषम सेमेस्टर की परीक्षा होगी उसमें पैटर्न में बदलाव कर दिया गया। अब उसी बदलाव के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। और फिलहाल जो अलीगढ़ विश्वविद्यालय है उन्होंने बहुत अच्छा ये कार्य किया है कि उन्होंने सबसे पहले एग्ज़ाम के एक महीने पहले उन्होंने नोटिस जारी कर दिया कि अपना पैटर्न बता दिया। अब पैटर्न पता चल जाता है तो आप अपनी तैयारी बेटर ढंग से कर पाते हैं। फिलहाल नोटिस को देखते हैं कि इस नोटिस में क्या दिया गया है। देखिए दोस्तों, दिया गया है कि परीक्षा समिति की बैठक 15/7/2024 में निर्णय लिया गया है कि सत्र 2024-25 के विषम सेमेस्टर में होने वाली समस्त पाठ्यक्रमों की परीक्षा वर्णनात्मक प्रणाली यानी डिस्क्रिप्टिव मोड में कराई जाएगी। जो आपकी समस्त पाठ्यक्रम हैं विषम सेमेस्टर के, उनकी जो परीक्षा होगी BA, Bsc, Bcom या फिर एमए, एमएससी, एमकॉम की, उन सभी की परीक्षा अब लिखित पैटर्न पर कराई जाएगी। ऑब्जेक्टिव आपका एग्जाम अब नहीं होगा। ये राजा महेंद्र प्रताप अलीगढ़ विश्वविद्यालय की है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के आच्छादित स्नातक पाठ्यक्रम में सह पाठ्यक्रम कोर्स, सह पाठ्यक्रम कोर्स यानी कि को करिकुलर कोर्स की जो परीक्षा है वो बहुविकल्पीय प्रणाली पर होगी, यानी कि केवल और केवल आपका को करिकुलर कोर्स का पेपर ऑब्जेक्टिव होगा, ओ एम आर सीट पर होगा, बाकी परीक्षा लिखित पैटर्न पर होगी। अब जो वर्णनात्मक प्रणाली यानी लिखित परीक्षा जो आयोजित होगी उसमें समय आपको दो घंटे का मिलेगा, दो घंटे के लिए मिलेंगे आपको प्रश्न पत्र हल करने के लिए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि जो प्रश्न पत्र होगा उसका प्रारूप क्या होगा। देखिए दोस्तों, आपका प्रश्न पत्र तीन खंड में विभाजित होगा, खंड आ, खंड बा और खंड सा। अगर हम बात करें खंड आ की, तो खंड आ में अति लघुत्तरीय प्रश्न आपके पूछे जाते हैं और अति लघुत्तरीय प्रश्न में क्या होंगे दोस्तों, देखिए इस खंड में पांच प्रश्न, अति लघुत्तरीय में पांच प्रश्न होंगे और पांचों के पांचों के उत्तर देना अनिवार्य होगा, ठीक है। और सौ शब्दों में इसका आंसर आपको लिखना है। ये हो गया खंड आ।
अब हम बा की बात करते हैं। बा में लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं और लघु उत्तरीय प्रश्न में देखिए इस खंड में चार प्रश्न होंगे, ठीक है, चार प्रश्न होंगे सेक्शन बी में यानी खंड बा में। इनमें से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर, चार में से दो प्रश्न का उत्तर देना है और दोनों के उत्तर जो देने हैं वो ढाई सौ शब्दों में देने हैं, ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन के। ये आपका बा हो गया। अब हम बात कर लेते हैं खंड सा, यानी कि सा में जो प्रश्न होते हैं वो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं और ये अगर इंग्लिश में देखें तो ये लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन होता है, लॉन्ग टाइप का सेक्शन होता है। अब इस खंड में कुल मिलाकर के छः प्रश्न हैं और छः प्रश्न में से तीन का उत्तर आपको देना रहेगा। शब्द सीमा आपकी रहेगी इसमें 500 शब्द। तो क्लियर हो गया आपका पेपर पैटर्न भी क्लियर हो गया, यानी कि एग्ज़ाम लिखित मोड में होगा और लिखित मोड में होगा तो किस मोड में होगा ये यहाँ पर बता दिया गया है, खंड आ, खंड बा और खंड सा। प्रश्न कितने होंगे, ए की बात करें तो आ, ए वाले में आपके पाँच प्रश्न होंगे, बी वाले में आपके चार प्रश्न होंगे और सी वाले में होंगे आपके छः प्रश्न, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपकी परीक्षा होने वाली है। सभी लोग दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर BA Bsc Bcom की सभी क्लासेस बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। इसके साथ ही साथ आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलता है और आपकी यूनिवर्सिटी के सभी जो नोटिस हैं, जो आपके न्यूज़ हैं, वो मैं आपको बताता रहता हूँ समय समय पर। बाकी जो अदर विश्वविद्यालय के हमारे स्टूडेंट हैं, जो अदर इस विश्वविद्यालय से जुड़े हुए हैं, उन सबको मैं बताना चाहूँगा, अगर आपको पेपर पैटर्न से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा अपनी यूनिवर्सिटी का नाम। मैं आपको बता दूंगा कि आपकी यूनिवर्सिटी में इस बार किस पैटर्न पर एग्ज़ाम होने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।